Welcome students, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मैं क्लास टेन मैथमेटिक्स में चैप्टर नंबर 19, 20, 21 एंड 22 के इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस को। ओके, तो इससे पहले भी मैंने चैप्टर नंबर 16, 17, 18 इनका लॉन्ग क्वेश्चन मैंने बताया था पहले। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसमें से देख सकते हैं। और इससे पहले चैप्टर 18 तक मैंने सभी चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चंस मैंने बता दिए हैं, तो अभी चैप्टर 19 से स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट चैप्टर 19 ये मेंसुरेशन का चैप्टर है और मेंसुरेशन में लॉन्ग क्वेश्चन 4 मार्क्स का आता है, हमें पता है। तो एक्सरसाइज से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 2, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5, 6 और फिर 7, ठीक है। Question number 5, 6, 7। Question number 7 ये माध्यमिक परीक्षा 2017 में आया था, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर 10, 11, क्वेश्चन नंबर 10 और 11 करेंगे, 10 और 11। ओके, नेक्स्ट पेज में question number 13 and question number 15। बस एक्सरसाइज से लॉन्ग क्वेश्चन ये प्रैक्टिस करेंगे और ये पेज नंबर 265 एंड 66 में है। इसके बाद इस चैप्टर का जो एप्लीकेशन में जो इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं। तो स्टूडेंट इसके जो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन नंबर 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9 और 10, ठीक है। इसमें से ये एप्लीकेशन नंबर 7 ये हाई मदरसा एग्ज़ाम 2020 में आया था। उसके बाद एप्लीकेशन नंबर 9 नीचे में है। ये एप्लीकेशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये एप्लीकेशन आपके दो दो बार माध्यमिक परीक्षा में आ चुका है। एक मरतबा ये एप्लीकेशन 9 जो है माध्यमिक परीक्षा 2017 में भी आया था और माध्यमिक परीक्षा 2020 में भी आ चुका है। और एक लास्ट एप्लीकेशन कर लेंगे प्रैक्टिस, एप्लीकेशन नंबर 10 जो नेक्स्ट पेज में है। बस इस एक्सरसाइज से इतना ही प्रैक्टिस करेंगे। ओके, इसके बाद हम आ जाएंगे नेक्स्ट चैप्टर में। नेक्स्ट चैप्टर जो है चैप्टर 20, तो ये यहाँ से ट्रिग्नोमेट्री स्टार्ट होता है और इसका जो एक्सरसाइज है इसमें लॉन्ग क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री में 3 मार्क्स का होता है, हमें पता है 3 मार्क्स का, ठीक है। तो 3 मार्क्स का इसमें से एक क्वेश्चन आ सकता है, आगे एक्सरसाइज देखेंगे। तो ये हो गया हमारा एक्सरसाइज 20 पेज नंबर 276 में। तो इसमें जो 3 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस करेंगे तो वो करेंगे क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 और 7, ठीक है। ये हम प्रैक्टिस कर लेंगे और इसके कुछ एप्लीकेशन है, कुछ एप्लीकेशंस भी देखेंगे। तो इसके इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस में है important application number 8 and application number 9, ठीक है। इन दो एप्लीकेशंस को प्रैक्टिस कर लेंगे। तो यहीं से इसमें इम्पोर्टेंट इतना ही है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।
नेक्स्ट चैप्टर है सॉरी ना नेक्स्ट चैप्टर ट्वेंटी वन है डिटर्मिनेशन ऑफ मीन प्रोपोर्शनल। तो ये कंस्ट्रक्शन का चैप्टर है और कंस्ट्रक्शन के चैप्टर में पता है इसमें फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है कंस्ट्रक्शन बनाने के लिए। तो इसमें जो है तीन इसमें अलग अलग टाइप के कंस्ट्रक्शन है। एक होता है मीन प्रोपोर्शनल निकालना, एक नंबर टू हो गया ज्योमेट्री के स्क्वायर रूट निकालना, ठीक है, ज्योमेट्री के स्क्वायर रूट। और नंबर थ्री है एक रेक्टेंगल दिया हुआ रहेगा उसके एरिया के बराबर एक स्क्वायर बनाना, ठीक है। ये तीन इसमें अलग अलग कंस्ट्रक्शन है। तो ये रहा उसका एक्सरसाइज। इसमें जो क्वेश्चन नंबर वन है इसमें मीन प्रोपोर्शनल निकालना है। तो मीन प्रोपोर्शनल आप अगर आप एक प्रैक्टिस कर लेंगे तो बाकी सब उसी टाइप का बनेगा। और मैंने ये सब बता दिया है, ठीक है, वीडियो में आप वीडियो से देख के समझ लेंगे। तो कोई एक प्रैक्टिस कर ले मीन प्रोपोर्शनल, फिर ज्योमेट्री का स्क्वायर रूट आप प्रैक्टिस कर ले तो उसमें से जैसे यहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जैसे ट्वेंटी फोर का, ठीक है, उसके बाद थर्टी वन का भी कर सकते हैं और कुछ इधर से भी कर लेंगे एप्लीकेशन से, ठीक है। और उसके बाद जैसे यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फोर है तो इसमें एक रेक्टेंगल के एरिया के बराबर एक स्क्वायर बनाना, तो यहाँ पे अगर एक प्रैक्टिस कर लेंगे तो बाकी सब आप कर खुद से कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे आठ और छः इन दो सेंटीमीटर को लेकर एक रेक्टेंगल बनाना है और उसका फिर इक्वल एरिया के बराबर एक स्क्वायर बनाना है। तो इसको आप प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कर लेंगे और यहाँ से भी अगर हम चाहें तो कुछ एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन से जैसे ज्योमेट्रिक का स्क्वायर रूट है ये ट्वेंटी थ्री का कर लेंगे प्रैक्टिस, उसके बाद ट्वेंटी वन का कर लेंगे, ट्वेंटी वन का है यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर टू में ट्वेंटी वन का कर लेंगे तो ये ज़्यादा बेटर होगा। और लास्ट में जैसे ये कंस्ट्रक्शन है इसमें जो रेक्टेंगल है उसका लेंथ सिक्स सेंटीमीटर और ब्रेथ थ्री सेंटीमीटर है, इसके एरिया के बराबर अगर एक स्क्वायर बनाया गया तो ये भी प्रैक्टिस एक बार कर लेंगे, ठीक है। तो एक्सरसाइज ट्वेंटी वन से बस यही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फिर आते हैं एक्सरसाइज चैप्टर ट्वेंटी टू में। तो chapter twenty two Pythagoras theorem है, तो ये ज्योमेट्री का चैप्टर है। तो इसमें जो है दो थ्योरम है, theorem number forty nine and fifty. तो ये दोनों थ्योरम ही इंपॉर्टेंट होता है हर साल एग्जाम के लिए। थ्योरम नंबर फोर्टी नाइन होता है, फाइव मार्क्स का थ्योरम आता है, हमें पता है। तो theorem number forty nine Pythagoras theorem या पाइथागोरस थ्योरम, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हर साल के लिए, इसको कर लेंगे। और उसके बाद theorem number fifty converse of Pythagoras theorem, converse of Pythagoras theorem ये कर लेंगे, ठीक है। पेज नंबर 286 में है। तो ये दोनों थ्योरम अक्सर ये आता ही रहता है एग्ज़ाम में। उसके बाद इसके एक्सरसाइज में तो इसका चूँकि शॉर्ट क्वेश्चन होता है तो शॉर्ट क्वेश्चन कुछ मैं बता दूंगा। और कुछ एप्लीकेशन भी यहाँ इंपॉर्टेंट है तो एप्लीकेशन में जैसे आप यहाँ पे कर सकते हैं, ये एक एप्लीकेशन कर लेंगे, एप्लीकेशन नंबर थ्री, ठीक है, एप्लीकेशन नंबर थ्री कर लेंगे, एप्लीकेशन नंबर टू कर लेंगे, ये दोनों प्रैक्टिस कर लेंगे। और इसमें थ्री मार्क्स का एक्स्ट्रा थ्योरम भी होता है, हमें पता है थ्री मार्क्स का एक्स्ट्रा थ्योरम। तो एक्स्ट्रा थ्योरम में हम प्रैक्टिस करेंगे application number five, application number six and application number seven और फिर एप्लीकेशन नंबर नाइन, इन चार एप्लीकेशंस को करेंगे, जिसमें से एप्लीकेशन नंबर सिक्स जो था ये माध्यमिक परीक्षा 2019 में आ चुका है, ओके, और बाकी भी करेंगे। और इसके एक्सरसाइज से अगर हम शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं प्रैक्टिस तो ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो कर लेंगे। पहला ये ये शॉर्ट क्वेश्चन टाइप का है और नंबर थ्री कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चैप्टर ट्वेंटी टू का लॉन्ग क्वेश्चन समझ लें। और कुछ अगर इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन देखेंगे टू मार्क्स का, तो इसमें से अगर आप देखना चाहेंगे तो ये इम्पोर्टेंट में से ये आता है टू मार्क्स का। ये पहला क्वेश्चन इम्पोर्टेंट होता है टू मार्क्स का, और इसके साथ ये लास्ट वाला है, ये दो इम्पोर्टेंट होगा, ओके, ये भी। तो ये एक, चार और पाँच ये भी कर लेंगे। ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन सभी प्रैक्टिस करना चाहिए। तो स्टूडेंट ये हो गया हमारा चैप्टर ट्वेंटी टू तक का लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आगे चैप्टर्स के लॉन्ग क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा। Okay, thank you very much for watching.